ताइनेमेटिक एक्वेशन्स कुछ ऐसे सेट ओफ एक्वेशन्स होते हैं जो किसी भी ऑबजेक्ट के मोशन से रिलेटिट जो वेरियबल्स होते हैं उनको एक दूसरे से रिलेट करते हैं कैसे वेरियबल्स जैसे की ऑबजेक्ट की इनिशल वेलोसिटी, फाइनल वेलोसिटी, अक्सेलरेशन, डिस्प्लेस्मेंट, टाइम तो इन सारे वेरियबल्स को एक दूसरे से रिलेट करते हैं अब जब हम बात करते हैं breaking force की यानि कि हम एक ऐसे force की बात करने की कोशिश करें हैं जिससे मेरा object या मेरा vehicle या मेरा car stop हो जाए stop हो जाए मतलब उसकी final velocity zero हो जाए यानि कि V zero हो जाए at the same time हम इस breaking force का relationship जानना चाहते हैं with respect to the initial speed या initial velocity u right तो ऐसे case में हम use करेंगे kinematic third equation जो कहता है V square is equal to U square plus 2 AS तो जैसा कि मैंने बताया कि यहां पर चुकि object रुक जा रहा है तो V की value हम zero डाल देंगे तो हमें साफ साफ दिख रहा है कि जो acceleration है that is directly proportional to U square और हमें तो पहले से ही पता है from Newton's law कि force is equal to mass into acceleration यानि कि यह जो force है यह जो breaking force है यह U square के directly proportional है तो अब आप खुदी सोचो ना अगर आप speed को double करोगे तो आपका breaking force कितना होगा 2 का square यानि कि 4 times झाल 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 कीी यानि में 7 Master